हाय बच्चों, आज हम लोग पढ़ेंगे डोमेस्टिक एनिमल। डोमेस्टिक एनिमल का मतलब क्या होता है? पालतू जानवर। पालतू जानवर क्या होता है? अब आप लोग पूछेंगे हमसे, मैम पालतू जानवर क्या होता है? जो आपके घर में या अगल बगल में जो जानवर पाले जाते हैं उसे हम पालतू जानवर कहते हैं। इसको हम कैसे पढ़ेंगे? इसको पहले हिंदी में पढ़ेंगे, हिंदी में हम पढ़ेंगे, फिर इसको इंग्लिश में भी पढ़ेंगे। हम आप लोग से पूछेंगे, फिर आप लोग हमसे बताएंगे मैम इसका क्या होता है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। मेरे प्यारे बच्चों, आप लोग बताएंगे गाय को क्या कहते हैं? गाय को हम लोग क्या कहते हैं? गाय को हम लोग कहते हैं काऊ। काऊ मीन्स गाय। गाय को आप लोग देखे हैं, जिसका आप लोग दूध पीते हैं? दूध पीते हैं ना? अगर नहीं पीते होंगे तो मम्मी से बोलिएगा, मम्मी हमको रोज़ रात में एक गिलास दूध चाहिए, हम दूध पी के सोएंगे तभी हम पढ़ेंगे। काऊ मीन्स गाय। गाय को क्या कहते हैं? काऊ। काऊ का स्पेलिंग क्या है? C O W, cow. Cow means गाय। इसके बाद से क्या आता है मेरे प्यारे बच्चों? बकरी। बकरी आप लोग देखते हैं ना, अगल बगल में घूमती है। आप लोग के अगल बगल में है? नहीं है ना? तो आप लोग उसको देखेंगे, मम्मा से पूछेंगे, मम्मा बकरी क्या होती है? तो मम्मा जरूर बताएगी, बकरी को गोट कहते हैं। गोट का स्पेलिंग क्या होता है मेरे प्यारे बच्चों? G O A T, goat. Goat means बकरी। इसके बाद क्या आता है मेरे प्यारे बच्चों? कुत्ता। कुत्ता तो सभी देखे हैं, आप लोग देखे हैं ना? नहीं देखे हैं तो मम्मा से बोलिएगा कि हमें कुत्ता देखना है। कुत्ता को क्या कहते हैं? डॉग। तो इसका स्पेलिंग क्या होता है? जी डी ओ जी। क्या होता है? D O G, dog. Dog means कुत्ता। इसके बाद मेरे प्यारे बच्चों क्या आता है? बिल्ली। बिल्ली कैसे बोलती है? म्याऊं म्याऊं। आपके घर की दूध तो पी लेती है ना? मम्मा से पूछिएगा, मम्मा दूध रखती है तो बिल्ली इधर से आएगी, दूध को पी लेगी। तो बाबू मेरा क्या पिएगा? मेरा सोना मोना बेटा क्या पिएगा? मम्मा कहती है ना? तो मम्मा से पूछिएगा, मम्मा बिल्ली को क्या कहते हैं? मम्मा बताएगी कैट कहते हैं। तो कैट की स्पेलिंग क्या होती है? सी ए टी।
कैट। कैट मीन्स बिल्ली। इसके बाद क्या होता है मेरे प्यारे बच्चों? घोड़ा। घोड़ा देखते हैं ना, टपक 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 तल चलता है घोड़ा। घोड़ा को देखे हैं? नहीं देखे हैं ना? मम्मा से बोलिएगा घोड़ा दिखाने के लिए, मम्मा जरूर घोड़ा दिखाएगी। घोड़ा को क्या कहते हैं इंग्लिश में? हार्स। हार्स मीन्स घोड़ा। इसका स्पेलिंग क्या होता है? H O R S E, horse. Horse means घोड़ा। फिर प्यारे मेरे मेरे प्यारे बच्चों, गाय को इंग्लिश में क्या कहते हैं? Cow. C O W, cow. बकरी को मेरे प्यारे बच्चों इंग्लिश में क्या कहते हैं? Goat. G O A T, goat. Goat means बकरी। मेरे प्यारे बच्चों, कुत्ता को इंग्लिश में क्या कहते हैं? Dog. D O G, dog. Dog means कुत्ता। इसके बाद मेरे प्यारे बच्चों, बिल्ली को क्या कहते हैं? C A T, cat. Cat means बिल्ली। अब मेरे प्यारे बच्चों, घोड़ा को इंग्लिश में क्या कहते हैं? Horse. H O R S E, horse. Horse means घोड़ा। अब मेरे प्यारे बच्चों, इसे मम्मा से बोलेंगे कि मम्मा हमें याद करवाइए, आप याद भी करेंगे और इसे अच्छे से लिखेंगे भी। बाय बाय मेरे प्यारे बच्चों।